हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 6 का जो पेपर है गणित का वार्षिक परीक्षा के लिए, उसके बारे में। तो सारे के सारे प्रश्नों के उत्तर आपको देना ज़रूरी है। आइए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है जिनमें आपको किन्हीं 9 प्रश्नों के उत्तर देना है। पहला क्वेश्चन है 2 का 5 से अनुपात में व्यक्त कीजिए। तो कैसे लिखेंगे आप इसको? 2/5, या फिर आप लिख सकते हैं 2 दो बिंदी लगाते हैं वैसे लिख सकते हैं और 5 लिख दीजिए। क्वेश्चन नंबर ब है प्रथम पद और द्वितीय पद बताइए। तो प्रथम पद क्या है? पहले में 3 और दूसरे में 4। द्वितीय पद क्या है? पहले में 7 दूसरे में 11। स है 2:16 को सरलतम रूप में लिखिए। तो सरलतम रूप का मतलब क्या होता है, इसको और कितनी बार काट सकते हैं, इतना काटिए कि लास्ट में ये कटे ना। तो 2/16 को लिख सकते हैं हम, ये 2 से कट जाएगा तो क्या आएगा 1:8। क्वेश्चन नंबर 10 है निम्नांकित में 100 के आधार पर प्रतिशतता बताइए। तो 18% का मतलब 18/100, इसको काटिए, इसको काटने में क्या आएगा 9/50, ये आपका आंसर। दूसरा है 24%, तो 24/100 इसको काटेंगे आप तो क्या आएगा, इसको काटेंगे आप तो 6/25। दूसरा है नेक्स्ट क्वेश्चन 1/4 को प्रतिशतता में प्रदर्शित कीजिए। तो प्रतिशत में प्रदर्शित करने के लिए हम क्या लगाएंगे, परसेंट। परसेंट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई 100। तो 1/4 इंटू 100, तो ये क्या हो गया 25%। देखिए 1/4 इंटू 100, इसको काटेंगे हम तो ये आएगा 25, तो इसको हम लिख देंगे 25%। नेक्स्ट है रे 25% को दशमलव में लिखिए। तो 25% मतलब 25/100, इसको आप काटेंगे तो ये कट जाएगा 25 से 1/4। अब एक में 4 का भाग देंगे आप तो क्या आएगा आपका आंसर 0.2 बताइए 5, ये आपका आंसर दशमलव के रूप में। नेक्स्ट है ले 0.12 को प्रतिशत में बदलिए। तो प्रतिशत में कैसे बदलेंगे, 0.12 को प्रतिशत में बदलना है तो पॉइंट जितने हैं उतने नीचे 0 लगा दीजिए और इसको आप भाग दे लीजिए, परसेंट का निशान लगाना है आपको, इसको काटिए और परसेंट का निशान लगा दीजिए। नेक्स्ट है वह 5, 10, 15 संख्याओं का लय से ज्ञात कीजिए। लघुत्तम समापवर्त यानी वो छोटा छोटा रूप जो कॉमन आ सके। तो 5 10, 10 को क्या लिख सकते हैं हम, 2 और 5, इसके टुकड़े हो गए 15, 15 को क्या लिख सकते हैं, 3 और 5। तो कॉमन लेते जाइए आप, इसमें से 5 कॉमन आ जाएगा, तीनों में से 5 कॉमन लिख दिया। अब इसमें 2 और इसमें से क्या आ जाएगा 3। क्या हुआ, मल्टीप्लाई करके 30, ये आपका क्या हो गया, लघुत्तम समापवर्त्य। नेक्स्ट है 9 से अभाज्य गुणनखंड, 9 के अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो 9 के अभाज्य गुणनखंड क्या हुए, 1 3, ये आपके अभाज्य गुणनखंड। आगे देखते हैं क्वेश्चन। उसको करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, जिन्होंने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। और डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसे भी फॉलो करके रखें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, तो वहाँ ज़रूर जाएँ। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रथम 5 गुणज लिखिए। तो 5 गुणज लिखने हैं, तो देखिए 3 के 5 गुणज, नेक्स्ट आएगा 6, फिर 9, फिर 12, फिर 15 और 18। ये प्रथम 5 हो गए 3 के। इसी प्रकार 4 के लिखने हैं 8, 12, 16, 20 और 24। ये आपके नेक्स्ट 5 गुणज। अब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है जिसमें आपको खाली जगह भरनी है। तो ब्याज का सूत्र क्या होता है, मूलधन इंटू दर इंटू समय बटा 100। तो खाली जगह पे क्या आएगा, मूलधन, यहाँ पर आएगा मूलधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है x plus 2 बराबर 3 समीकरण को हल कीजिए। तो प्लस में कोई चीज़ है वो दूसरी जगह जाते ही क्या हो जाएगी, माइनस। तो इधर प्लस दे रखा है, ये इधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस, यानी कि 3 माइनस 2, ये आपकी x की वैल्यू आ जाएगी 1, ये आपका उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं 9 प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला है घातीय रूप में लिखिए। तो आपको घातीय रूप में लिखना है। तो देखिए ए कितनी बार है, 3 बार, तो 5 इंटू ए क्यूब। बी कितनी बार है, 3 बार, तो बी पे पावर 3। तो इसको हम लिख देंगे 5 a cube b cube. इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन है 5 कितनी बार है, 2 बार, तो 5 का स्क्वायर 5 का स्क्वायर, x कितनी बार है 2 बार, x का स्क्वायर, y कितनी बार है 2 बार, y का स्क्वायर। ये आपका घातीय रूप में आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोण किसे कहते हैं? सीधी सी परिभाषा है, इसे आप लिख देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोण कितने प्रकार के होते हैं? ये भी आप सभी को पता होगा, कोण 3 प्रकार के होते हैं मोस्टली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रहीम ने एक घड़ी 600 रुपये की खरीदी, उसको 500 रुपये में बेच दिया, तो उसको हानि कितने में हुई? 600 में उसने खरीदी और 500 में बेच दी, यानी कि 100 रुपये की उसे हानि हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयताकार खेत की लंबाई 29 मीटर और चौड़ाई 25 मीटर है, खेत की लंबाई और चौड़ाई के अनुपात के रूप में लिखो। तो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात 29:25। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 का 3 से सरलतम रूप में अनुपात लिखिए। इजी क्वेश्चन है, आराम से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, x 10 20 40 समानुपाती पदों में x का मान निकालिए। तो x का मान कैसे निकालते हैं? बीच के पदों का गुणा बराबर जो प्रथम पद और लास्ट पद है उनका गुणा और x की वैल्यू, यानी कि x into 40, ये हो गए प्रथम पद और लास्ट पद, और बीच के पद हो गए 10 इंटू 20। अब ये देखिए 20 से ये कट रहा है 2 बार और 2 से ये कट रहा है 5 बार, तो x की वैल्यू आपकी क्या आ गई 5, ये आपका उत्तर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 250 का 30% कितना होगा? तो 250 का 30% परसेंट आपको बताया था क्या आएगा नीचे 100। तो ये देखिए 1 0 से 1 0 ये कट गया, 1 0 से 1 0 ये कट गया, 25 इंटू 3 यानी कि 75, ये आपका उत्तर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक परीक्षा में 75% बच्चे उत्तीर्ण हुए, यदि परीक्षा में 1500 बच्चे बैठे हैं तो कुल कितने बच्चे उत्तीर्ण हुए? आपको उत्तीर्ण बच्चे बताने हैं। ये देखो टोटल बच्चे हैं हमारे 1500 और उत्तीर्ण कितने हुए हैं 75%। परसेंट आते ही नीचे बटे में 100 लगाना है। ये देखिए 2 0 से ये 2 0 कट जाएंगे, या फिर आप और इसको और सरल रूप में करना है तो 25 से इसको काटिए। देखिए 25 से ये कटेगा 3 बार और ये कटेगा 4 बार। अब इसको दोबारा आप काट लें, ये देखिए 4 से इसको काट दीजिए 3 टाइम और ये आपका 7 टाइम और ये 5 टाइम। अब इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, 5 ये 2 और ये 11, 1125 आपका आंसर रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रहीम ने एक अलमारी 2000 रुपये में खरीदी, 2500 रुपये में बेच दी, उसे कितना लाभ हुआ? तो 2000 में खरीदी है और 2500 में बेची है, यानी कि उसे हुआ 500 रुपये का लाभ। इसको कैसे करेंगे? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, यह आपका क्या होता है? लाभ होता है। तो लाभ हमारा आ गया 500 रुपये। लास्ट क्वेश्चन है, 14, 28, 35 का लसाअ ज्ञात कीजिए। अभी आपको कुछ देर पहले एक क्वेश्चन करवाया था लघुत्तम समावर्त का, उसी तरीके से होगा ये, आप आसानी से कर सकते हैं। तो ये थे हमारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सारे क्वेश्चन को देख लें, रट लें, याद कर लें, अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सभी को एग्जाम के लिए best of luck. Thank you.